हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत है, सभी को जोहार। और SSC GD 2018 वाले बहुत सारे छात्र जो हैं वो झारखंड में सांसदों से मिले हैं। मैं आपको बता देता हूँ, मेरे पास पिक्चर तो अवेलेबल नहीं है, नहीं तो दिखा देता मैं आपको स्क्रीन पे, लेकिन मिले हैं। उन्होंने मुझे बताया कि मिले हैं सर, और आश्वासन भी मिला है कि वे मेरे मुद्दे को रखेंगे। और आयोग से आपके साथ अभी कोई भी न्याय करने के लिए तैयार नहीं है। मैं आपको बता देता हूँ कि आयोग को कॉल भी किया गया था छात्रों के द्वारा, और साफ यही कहा गया कि अगर सुप्रीम, अगर हाई कोर्ट दिल्ली जो है वो जजमेंट दिया है तो देखिए अब क्या होता है, ये कहा कि उन्होंने फ़ोन काट दिया। तो इस स्थिति में यही प्रतीत हो रहा है कि आयोग जो है वो लापरवाह अभी भी है आपके रिजल्ट को प्रकाशित करने के लिए, और वो जवाब तैयार कर रही है। मैं आपको बता देता हूँ, वो फिर से एक जवाब तैयार कर रही है जो हाई कोर्ट के सामने वो प्रस्तुत करेगी, और हाई कोर्ट से अगर कुछ नहीं होता है तो उसको ले जाकर सुप्रीम कोर्ट जाएगा, लेकिन वो रिजल्ट देने के मूड में नहीं है। मैं आपको क्लियर बता देता हूँ, इसलिए मैंने आपको कह रखा था कि आप लोग जाके मिलिए, सभी जितने भी सांसद हैं उनसे मिलिए, जितने भी बड़े-बड़े नेता हैं, केंद्रीय मंत्री हैं, उनसे अगर आपका संपर्क है तो उनसे जाके मिलिए और आराम से मिल सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि नितिन गडकरी से मिलना इतना आसान है, और अगर आप वहाँ जाएंगे तो वो ऐसे इंसान हैं कि वो आराम से आपका काम कर देंगे। आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। अगर घर में बैठ के आप सिर्फ रिजल्ट का इंतजार कीजिएगा तो ये पॉसिबल नहीं है। मेरे बहुत सारे लड़के कॉल करते हैं, कमेंट्स करते हैं, तो मैं क्या कर सकता हूँ? मेरे बस की बात नहीं है कि मैं आपको SSC के माध्यम से ज्वाइनिंग दिला दूँ। मैं आपके लिए आवाज़ उठा सकता हूँ, मैं बार-बार बोलता हूँ, मैं एक सही रास्ता जो है वो आपको दिखाने का प्रयास कर सकता हूँ। और सही रास्ता अभी के टाइम में सिर्फ यही है कि आप अपने मुद्दे को लेके, आप हाई कोर्ट के जजमेंट को लेके, जो उन्होंने कह रखा है कि 5000 सीट को ज्वाइनिंग देना है, तो उस जजमेंट को लेके आपको जाना चाहिए सांसदों के पास, गृह केंद्र मंत्री के पास जाना चाहिए। इसमें आपका थोड़ा टाइम लॉस्ट होगा, मुझे पता है, लेकिन अगर टाइम लॉस होता है तो उस स्थिति में आपको नौकरी भी मिलने की संभावना जरूर बनती है। लेकिन आप सिर्फ SSC आयोग के भरोसे रह जाइएगा तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट कहता हूँ कि जिस तरह आप शांत हैं उस तरह आयोग भी शांत रहेगी, और ना 2018 का रिजल्ट आएगा ना 2015 का रिजल्ट आएगा। 2015 के लिए तो एक डेट और भी दिया गया है पटना के हाई कोर्ट से, लेकिन मैं आपको बताता हूं कि अगर जजमेंट आ भी जाता है, लेकिन आपकी लापरवाही के कारण, आपके शांत रहने के कारण आयोग भी शांत रहेगा, क्योंकि ये टाइम पार हो चुका है। उसके बाद से 2-3 वैकेंसीज आ चुके हैं। मैं बार-बार एग्जांपल देता हूं 2012 और 13 वाले कैंडिडेट्स का कि उनका भी सेम प्रॉब्लम था आपके जैसा, लेकिन उनका ज्वाइनिंग नहीं हुआ है। आप थोड़ा सोच के देखिए, अगर आपको ज्वाइनिंग करना है तो थोड़ा घर से निकलना पड़ेगा, आपको हाथ पैर मारना पड़ेगा, इस तरह से आपका ज्वाइनिंग नहीं होने वाला।
अगर इस तरह से ज्वाइनिंग हो जाता तो आयोग कब का दे देती। आयोग ज्वाइनिंग देने के मूड में नहीं है, इसलिए हाई कोर्ट के जजमेंट को भी देखिए इग्नोर कर रही है। उसको भी जवाब देने के लिए अब लेटर भेजेगी कि मैंने क्यों नहीं कराया। वहाँ से अगर हारती है तो फिर सुप्रीम कोर्ट जाएगी, लेकिन आपका ज्वाइनिंग नहीं देगी। स्टूडेंट के प्रति, छात्र के प्रति कोई जो है वो ज़्यादा वो जो है सपोर्टिव नहीं होता है। मैं आपको बताता हूँ, आयोग अपना बचाने के लिए कि मैं सही हूँ, इस चक्कर में सभी स्टूडेंट का ज़िंदगी बर्बाद कर देता है और करता आया है। और मैं सिर्फ सेंट्रल का बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सभी स्टेट्स का बात कर रहा हूँ। सभी स्टेट्स के सरकारी वकील भी जो हैं, जो सरकार के पक्ष में लड़ते हैं, उनका सिर्फ मकसद यही रहता है कि मैं अपना वकीलगिरी चमकाऊँ और उस स्थिति को लेते हुए छात्र को डुबा जाते हैं। तो वही स्थिति आपके साथ भी होने वाला है। सरकार जो है झुकेगी नहीं, मैं आपको बताता हूँ। सरकार क्या, मैं डायरेक्ट बोलता हूँ SSC. तो उस स्थिति में आपको यही अब करना चाहिए कि जितना भी अधिक संख्या में हो सके लड़के जाइए, सांसदों से मिलिए, अपने क्षेत्र के सांसद से तो मिल ही सकते हैं आराम से, इसमें क्या दिक्कत है। क्षेत्र के सांसद से मिलिए, उनको लेटर दीजिए। कितना खर्च हो जाएगा आपका, पाँच सौ रुपये, छः सौ रुपये, उतना खर्च करके अगर आपका नौकरी लग सकता है, संभावना अगर जताई जा सकती है कि हाँ हो सकता है मेरा, तो उस स्थिति में आपको लड़ना चाहिए, खर्च करना चाहिए। मैं तो यही कहूँगा, मेरा मानना यही है कि आपको जितने भी सांसद हैं उसको लेटर देना चाहिए, 2015 वाले, 2018 वाले सभी छात्रों को, और एकजुट होकर लड़ने का प्रयास करना चाहिए, तभी जो है सक्सेस मिलेगा। बाकी SSC जो है इस मूड में नहीं है कि आपको नौकरी दे। वो नौकरी इतना आसानी से SSC नहीं देगी, क्योंकि मैं आपको बता चुका हूँ कि वो आगे बढ़ चुकी है, उसके बाद 2-3 वैकेंसी दे चुकी है वो SSC GD का। देखिए 2021 में दिया, अभी 2023 में दिया, 2 वैकेंसी तो दे चुका है ना, एक तो क्लियर भी कर दिया है। तो इस स्थिति में आपको यही करना चाहिए कि जितने भी सांसद आपके क्षेत्रीय सांसद हैं उनसे आपको मिलना चाहिए और अपने बात को रखना चाहिए। उसके बाद अगर कुछ रिएक्शन होता है तो उस स्थिति में वैसा ही रास्ता अपनाना पड़ेगा, कुछ किया नहीं जा सकता है। आंदोलन में आपको करना नहीं बोल रहा हूँ, ना ही आपको धरना में बैठने बोल रहा हूँ। ऐसा करना अभी के टाइम में गलती ही होगा, क्योंकि आपकी बात को सुना नहीं जाएगा और भी क्रोध में आके और भी SSC रिजल्ट प्रकाशित करने वाली भी होगी तो उसको रोक दिया जाएगा, क्या कि ईगो पे यहाँ ले लेता है सरकार, धरना पर क्यों बैठ गया, ये कर दिया वो कर दिया, तो आपको धरना पे नहीं बैठना है। SSC को आप लोग जो है जवाब भी मान सकते हैं, ऐसा भी माध्यम है, आरटीआई कीजिए, उनको पूछिए कि क्यों नहीं दिया गया रिजल्ट। तो जितना भी लीगल चीज़ है उसको अपनाइए और उस माध्यम से आगे बढ़िए, तभी कुछ होगा। घर में अगर शांत बैठिएगा तो आपका रिजल्ट शांत ही रह जाएगा, रिजल्ट प्रकाशित होने वाला नहीं है। बहुत सारे छात्र परेशान हैं, 2018 वाले मुझे कमेंट कर रहे थे, इसलिए मैंने आपको बता दिया कि जो भी छात्र अभी सोए हुए हैं उसको अब जगने की ज़रूरत है, उनको भी सांसदों से मिलने की ज़रूरत है। सिर्फ 2 4 5 लड़के से नहीं होगा, जितने भी क्षेत्रीय सांसद हैं आप लोगों के, सबसे मिलिए जितने भी हैं भारत में, क्या दिक्कत है।
अगर आप वहाँ के स्टूडेंट हैं, मान लीजिए आप झारखंड के स्टूडेंट हैं, किसी जिला से हैं, किसी संसदीय क्षेत्र से हैं, तो वहाँ के सांसद आपके होंगे ना, तो उस सांसद से मिलिए, वहाँ पे जाके लेटर दीजिए, उसमें आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होनी चाहिए। और आपका रिजल्ट भी आएगा अगर आप सही ढंग से लड़िएगा तो, क्योंकि हाई कोर्ट अगर बोला है कि देना है तो इसका मतलब ये है कि आप लीगली सही है। आपका रिजल्ट प्रकाशित किया जाना था, लेकिन SSC के लापरवाही के कारण आपका रिजल्ट को प्रकाशित नहीं किया जा सका। तो उस स्थिति में हाई कोर्ट अगर बोलता है कि प्रकाशित कीजिए, उसके बाद भी अगर नहीं करता है तो आप समझ सकते हैं कि आपकी गलती तो नहीं है। लेकिन रिजल्ट प्रकाशित कैसे करना है ये सोच समझ के चलना पड़ेगा और करवा के रहना है, ये ठानना पड़ेगा, तभी जो है रिजल्ट प्रकाशित हो पाएगा। मिलते हैं आप सबसे एक न्यू वीडियो के साथ। चैनल पर अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा।